आज दुनिया के सभी देशों ने चीन पर किसी न किसी तरह का प्रतिबंध लगाना शुरू कर दिया है तो ऐसे में चीन का बौखला जाना लाजमी है। और अब चीन के सरकारी अखबार ने एक ऐसा बयान जारी किया है, जिससे चीन की बौखलाहट साफ़ नज़र आती है। तो चलिए अब आपको यहाँ पे ये बता दें, चीन के सरकारी अखबार यानी कि ग्लोबल टाइम्स ने अपने लेख में ये कहा है, अगर दुनिया के सभी देश हमारे सामान का बहिष्कार करते हैं तो ना सिर्फ़ उन देशों को भारी नुकसान होगा, बल्कि दुनिया के सभी देशों को महँगाई का भी सामना करना पड़ेगा। और इसके बाद चीनी अखबार ने इस बात पर ज़ोर देते हुए कहा है, जो देश हमारे कंपनियों के निवेश पर रोक लगा रहे हैं या फिर लगाने की सोच रहे हैं तो फिर चाइना उन देशों को आने वाले वक्त में करारा जवाब ज़रूर देगा। और अब यहाँ पे गौर करने वाली बात यह है, चाइना अपने अखबार के ज़रिए पूरे विश्व को डराने की कोशिश कर रहा है। लेकिन अब यहाँ पे मज़े की बात यह है, चीन की इस गीदड़ भपकी को उन अफ्रीकी देशों ने भी नजरअंदाज कर दी है, जो पूरी तरह से चीन पर निर्भर है। दरअसल अफ्रीका के न्यूज़ एजेंसी के मुताबिक अमेरिका, ब्रिटेन, रूस और भारत के बाद अफ्रीका के 20 देशों ने चीन पर किसी भी तरह के निवेश पर रोक लगानी शुरू कर दी है। और यहाँ पे सबसे महत्वपूर्ण बात यह है, ये अफ्रीका के वही 20 देश है जहाँ पर चाइना ने अपने करोड़ों रुपए दाव पर लगाए हैं। यानी कि अब हम ये कह सकते हैं, चीन की घेराबंदी करने के लिए चीन के सबसे बड़े निवेशक देश यानी कि रूस और ब्राज़ील भी अब चीन से तंग आ चुके हैं। और आपको यहाँ ये बता दें, रशिया इसलिए भी ज़्यादा परेशान है क्योंकि रूस के प्रधानमंत्री के साथ अब एक और मंत्री भी इस बीमारी की चपेट में आ चुके हैं। दरअसल रूसी समाचार एजेंसी द मॉस्को टाइम्स के मुताबिक रशिया के कल्चर मिनिस्टर की रिपोर्ट पॉजिटिव पाई गई है और रूस में एक के बाद एक मंत्री इस बीमारी की चपेट में आने की वजह से रशिया की सरकार की मुश्किलें और बढ़ गई है। इसलिए रशिया के प्रधानमंत्री व्लादिमीर पुतिन भी भारत की तरह चीनी कंपनियों पर रोक लगाने की तैयारी कर रहे हैं। और वैसे यहाँ पे कई लोगों का मानना है, रशिया ने सिर्फ़ चीनी निवेश को पाँच फ़ीसदी तक ही सीमित कर दी है। और अगर आसान शब्दों में कहा जाए तो चीन की कंपनियाँ अपना प्रोडक्ट का मूल्य सिर्फ़ पाँच परसेंट की इन्वेस्टमेंट ही रूस में कर सकती है। लेकिन भारत में चीन को एक रुपए का भी निवेश करना हो तो उसे भारत सरकार की मंजूरी लेनी होगी। और आपको यहाँ बता दे, पहले चाइना जी ट्वेंटी देशों के समूह में अकेला पड़ा था, लेकिन अब भारत के कूटनीतिक के चलते चाइना ब्रिक्स देशों में भी अलग थलग पड़ता हुआ दिखाई दे रहा है।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें और आगे ऐसे ही खास खबर देखने के लिए मेरे साथ बने रहे। जय हिंद, जय भारत।